तो क्वेश्चन थर्टी सेवन तक हो चुका था। क्वेश्चन नंबर तो थर्टी एट है, muriform conidia are found in, तो इसका जो राइट आंसर है वो है एस्परजिलस। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number thirty nine, heterothallism in fungi was discovered by, तो इसका जो राइट आंसर है वो है पहला A F Blakeslee. Question number forty की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी क्या कह रहा है कि the phenomenon of parasexuality was discovered by, तो इसका जो राइट आंसर है वो पहला प्रोटी पोंटेकॉर्बो एंड रैपर, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का देखते हैं, penicillin was first discovered by, तो इसका जो राइट आंसर है वो पहला Alexander Fleming. Question number forty two, Bordeaux mixture consist of, Bordeaux जो मिक्सचर होता है वो क्या क्या उसमें पाया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है कॉपर सल्फेट एंड लाइम, ठीक है। Question number forty three, the fungi obtain their nutrition by, तो इसका जो राइट आंसर है वो है तीसरा एब्जॉर्प्शन, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number forty four, mycorrhiza is a symbiotic relationship between, यानी कि माइकोराइजा जो है एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है किसके किसके बीच में, तो fungi and roots of higher plants, इसका जो राइट आंसर है वो दूसरा। Correct the fruiting body of Peziza is, यानी कि जो फ्रूटिंग बॉडी होती है पेजाइजा की उसको क्या बोला जाता है, उसको बोलेंगे हम लोग एपोथीसियम, तो इसका जो राइट आंसर है वो दूसरा एपोथीसियम, ठीक है। Question number forty six, when the bacteria, bacteria are rod shaped they are called, rod shaped bacteria क्या बोलते हैं हम लोग, बोलते हैं बेसिलाई, ठीक है। जबकि स्फेरिकल बैक्टीरिया को क्या बोलते हैं, कोकस, और जो स्पाइरल बैक्टीरिया होती है उसको बोलते हैं स्पाइरल, और जो कॉमा शेप्ड बैक्टीरिया होती है उसको बोलते हैं विब्रियो, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा दूसरा। Question number forty seven, when a virus attack the bacterium the material that enters in the host, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, दूसरा। Question number forty eight, the main symptoms caused by mycoplasm, mycoplasm disease in plants is, question number forty eight का जो आंसर है वो है दूसरा, लिटिल लीफ, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Question number forty nine, fusion between motile gametes of unequal size, यानी कि दो अनइक्वल साइज के गैमेट्स, मोटाइल गैमेट्स फ्यूज करते हैं तो उसको हम बोलेंगे anisogamy. Question number 50, in Nostoc heterocyst are, यानी कि नास्टाक में जो हेट्रोसिस्ट होता है वो क्या, आ, उन, उसका जो लोकेशन है या वो कहाँ पाया जाता है तो उसको बोलते हैं इंटरकैलरी, ठीक है। Sexual reproduction in Volvox is, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वॉल्वॉक्स में वो किस टाइप्स का होता है, तो होता है ओगेमस टाइप्स का। अब क्वेश्चन नंबर 52 की बात करें, Plakia stage is asexual reproduction of Volvox is a, तो प्लेकिया स्टेज में क्या होता है, एट सेल स्टेज होता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दूसरा। क्वेश्चन नंबर 53 की बात करेंगे, which of, which one of the following algae is popularly known as stonewort, तो इसका जो राइट आंसर है वो है तीसरा, कारा। कारा को बोलते हैं हम लोग stonewort. Question number 54, conceptacles in sargassum are, and conceptacle जो होता है सारगासम में वो कैसा होता है, यूनिसेक्सुअल होता है कि बाइसेक्सुअल होता है कि सेक्सुअल होता है, तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए मेरे ख्याल से वो होना चाहिए दूसरा, बाइसेक्सुअल। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 55, the cystocarp of Polysiphonia is, Polysiphonia का सिस्टोकार्प है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है डिप्लॉयड, यानी कि दूसरा। Question number 56, agar agar is obtained from, तो अगार अगार जो है वो जिलेडियम एक एल्गा होता है उससे और इसके साथ साथ ग्रेसिलेरिया से भी प्राप्त किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला। 57, iodine is obtained from, यानी कि आयोडीन जो है वो किससे प्राप्त किया जाता है, वो किया जाता है सीवीड से, यानी कि जो एल्गी होते हैं उनको सीवीड्स भी हम कहते हैं, इनसे प्राप्त किया जाता है। Early blight of potato, early blight disease of potato is caused by, तो इसका राइट आंसर होगा अल्टरनेरिया सोलेनी, ठीक है। Lichens are a good indicator of, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा पहला, air pollution. Litmus is a natural dye obtained from, तो नेचुरल डाई जो होता है लिटमस, जो एसिड बेस इंडिकेटर्स में हम यूज करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लाइकेंस, लाइकेंस से लिटमस पेपर बनाए जाते हैं। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 61, name one lichen plant used as a source of cosmetic and perfumes, Evernia, Ramalina, both of the above. तो क्वेश्चन नंबर 61 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा तीसरा, both Evernia and Ramalina. Actual mechanism of disease development is known as, यानी कि जो रोग के विकास में वास्तविक तंत्र को कहा जाता है तो उसको बोलेंगे हम लोग parthenogenesis. Which one of the following is an example of mutualism, यानी कि mutualism is a relation, is a kind of relationship in which both different kind of organisms related to each other and benefited to each other, जैसे फॉर एग्जांपल लाइकेंस, ठीक है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्वेश्चन और बहुत ईजी था, म्यूचुअलिज्म का एग्जांपल पूछा था तो लाइकेंस आंसर होगा। Question number 54, bacteria like, bacteria में क्या नहीं पाया जाता है? तो हम जानते हैं कि साइटोप्लाज्म पाया जाता है, सेल मेम्ब्रेन पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है, तो क्या नहीं पाया जाता है पूछा गया है, तो है endoplasmic reticulum. Membrane bounding cell organelles जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी और प्लाज्मिक रेटिकुलम इसमें क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। Who discovered TMB, TMB को डिस्कवर करने वाले कौन है, यानी कि टीएमबी को सबसे पहले कौन खोजा था? तो इसका जो राइट आंसर है वो दूसरा डीजे इवानोव्स्की, ठीक है, यहाँ पे पूरा नाम नहीं दिया है तो इवानोव्स्की दूसरा आंसर हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 66, who of the following is called joker of the plant kingdom, तो इसका जो राइट आंसर है वो है mycoplasma. Algae are classified into major group of, uh, on the basis of, यानी कि एल्गी को किसके, uh, कौन से बेस मान के आधार, uh, क्लासीफाई किया है, गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा पिगमेंट्स, टाइप ऑफ पिगमेंट्स के आधार पे। कह रहा कि in the life cycle of Ectocarpus meiosis occur during, यानी कि मियास, एक्टोकार्पस के लाइफ साइकिल में मियासिस कहाँ पे होगा, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीसरा, gamete formation in the gametangium. कह रहा कि the obligate parasite fungi obtain their nourishment from the host cell through the, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हास्टोरिया। हास्टोरिया के सहायता से जो है फंजाई जो है पैरासाइटिक, अ, पैरासिटिक फंजाई जो होते हैं वो होस्ट सेल से न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 70, coprophilous fungi grow on, जो कप्रोफिलस फंजाई होते हैं वो कहाँ पे जनरली ग्रो करते हैं, तो करते हैं डंग पे। The Botanical name of Palash is, तो इसका जो राइट आंसर है वो है Butea monosperma. Study of external structure of plants is known as morphology, इसको कहेंगे। Bacteria having a tuft of flagella at the one end, इसको हम बोलेंगे monotrichous. Chlorosis is caused by, यानी कि जो क्लोरोसिस होता है जिसमें लॉस ऑफ क्लोरोफिल होता है वो किसके वजह से होता है, तो जनरली, अम, वायरसेस से होता है और न्यूट्रिएंट्स की कमी से भी होता है। तो इसमें मेनली जो आंसर होना चाहिए वो वायरस होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर और सबसे लास्ट आंसर, अ, क्वेश्चन है माइकोप्लाज्मा सेल प्रोसेस, यानी कि जो माइकोप्लाज्मा होते हैं उनमें जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है डीएनए। तो ये थे आज के B.Sc Botany, जो B.Sc first semester में Botany का पेपर था उसके क्वेश्चन पेपर थे। और ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं जो न्यू सिलेबस डिजाइन हुआ है B.Sc first year first sem का, तो आप जो न्यू बुक आई है उसको आप फॉलो करें, उसके जो भी मेन मेन पॉइंट है उसको नोट करें। और इस, इस क्वेश्चंस में जो भी आपको कोई आंसर गलत लगे या डाउटफुल हो तो कमेंट्स में कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएँ, उस चीज़ को हम एक बार और देखेंगे। और आप, आपसे बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर जूलॉजी का प्रिपरेशन आप कर रहे हैं, जब जो कल होने वाला एग्ज़ाम है, तो उसकी आप अच्छे से तैयारी करें और जो नई बुक आई है सिंह पांडे जैन की उसको ही फॉलो करें। उसमें एमसीक्यू जो है उसी से क्वेश्चन ज़्यादातर क्वेश्चन में आ रहे हैं, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लीजिए, इससे आपको फ़ायदा हो सकता है और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।